हेलो दोस्तों, तो एक बार फिर आप सभी का स्वागत है हमारे e learning platform Origins e-Shala पे। इस बार हम अपना लास्ट टाइम का लेक्चर कंटिन्यू करेंगे और इस बार मैं आपको Strippers, stops, Pilots और ऐसे ही कुछ एक्सेसरीज जो हम Press Tools के साथ यूज़ करते हैं उनके बारे में समझाने वाला हूँ। तो सबसे पहले बात करते हैं Strippers की। तो जैसा हम जानते हैं कि Stripper का मेन पर्पस है जब पंचिंग करने के बाद आपका पंच वापस ऊपर आता है तब उसके साथ जो स्टॉक उठने की ट्राई करता है उसको रोकना, राइट। लेकिन इसके अलावा भी Stripper के कुछ एक्स्ट्रा फंक्शन है, जैसे कि अगर मैं फिक्स Stripper की बात करूं, यानी जो डाई स्टॉक के साथ फिक्स रहता है, तो वो हमारे शीट मेटल के जो स्टॉक है उसको गाइड भी करता है, यानी उसको जाने के लिए पैसेज भी देता है। और रही बात अगर मूविंग Stripper या स्प्रिंग टाइप Stripper की, तो वो हमारे स्टॉक को एक पोजीशन में होल्ड करके रखता है जब तक हमारी पंचिंग प्रोसेस पूरी ना हो जाए, प्रेशर के साथ होल्ड करके रखता है हमारे स्टॉक को। तो ये सेकेंडरी फंक्शन भी वो कंप्लीट करता है। तो पहले हम एक सिंपल ये फिगर देख लेते हैं कि Stripper बेसिकली सिर्फ एक ये प्लेट है जिसके बीच में आप देख सकते हैं यहाँ पे स्लॉट दिया गया है इस पोर्शन में। ये तो हमारा पंच के लिए होल है कि यहाँ से पंच पास होगा, ये हमारा स्टॉक का शेप है, इसलिए वो हिसाब से आप देख सकते हैं कि सेम शेप का पंच आएगा। और ये जो नीचे वाला पोर्शन है इसके अंदर से हम इस स्टॉक को पास करते हैं, फीड करते हैं, इसलिए ये इसको गाइड कर रहा है इस तरह से। ये हमारा फिक्स टाइप Stripper है। इसलिए अब आप सोच रहे हो कि आखिर Stripper के टाइप कितने होते हैं, तो ज़्यादा टेंशन मत लीजिए, दो ही टाइप होते हैं। पहला आता है फिक्स टाइप या फिर चैनल Stripper। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका सी जैसा शेप है, इसलिए हम चैनल Stripper कहते हैं। और सेकंड आता है मूविंग या फिर स्प्रिंग लोडेड टाइप Stripper। तो चलिए हम इन दोनों Strippers को डिटेल में देखते हैं। तो सबसे पहला है हमारा फिक्स टाइप Stripper। तो ये Stripper की, जैसे कि मैंने कहा था कि डिज़ाइन सी सेक्शन जैसी है, सी सेक्शन चैनल जो आता है हमारा उसके जैसी, इसलिए इसे हम चैनल Stripper भी कहते हैं। तो ये हम उसका एक बेसिक डायग्राम देखते हैं कि किस टाइप से Stripper को सेट किया जाता है। यहाँ पर ये जो Stripper का पूरा सेक्शन है इसमें आप ये लाइन देख रहे होंगे बीच में, पर एक्चुअल में ये पूरा एक ही कंपोनेंट है। ये इसलिए आपको सेपरेटली बताया है ताकि इस आपको पता चले कि कौन सा वाला सेक्शन इसको गाइड करने में हेल्प करता है। ये जो नीचे वाला सेक्शन है जहाँ पे लिखा है स्टॉक गाइड, Stripper का ये जो नीचे वाला पोर्शन है ये हमारे स्टॉक को गाइड करता है, क्योंकि इसका शेप उतना ही लिमिटेड है जितना हमारे स्टॉक की विड्थ है। और रही बात ये ऊपर के प्लेट की, ये हमारे Stripper की प्लेट है जो हमारे इस मेटल की शीट को उठने से रोकती है।
तो इसको जैसे कि मैंने कहा था कि हम इसको डाई ब्लॉक पे स्क्रूज की मदद से या फिर फास्टनर्स की मदद से फिक्स कर देते हैं और इसके जो डायमेंशन है जैसे कि लेंथ और विड्थ बाहर के एक्सटीरियर यानी कि ये और ये, यहाँ से यहाँ तक लेंथ विड्थ वो सब वो सब सेम हमारे डाई ब्लॉक जैसे ही और होल की पोजीशन भी सेम ही आएगी क्योंकि उसी जगह पे हमें पंच को पास करने देना है। सिर्फ इसकी ये जो थिकनेस है ये सूटेबली हम सिलेक्ट करते हैं स्टैंडर्ड डायमेंशंस के हिसाब से। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस तरह से डाई ब्लॉक के साथ हम Stripper प्लेट को बोल्ट की मदद से ज्वाइन करते हैं। यहाँ पे आपको ये बेसिक सेटअप दिख रहा है कि किस तरह से हमने स्क्रू की मदद से डाई ब्लॉक से अटैच कर दिया Stripper प्लेट को। तो वापस से यही फिगर आप देख लीजिए, ये आपको एग्जाम में ड्रॉ करने के लिए बहुत ही सिंपल और इजी फिगर है। और जैसे कि मैंने कहा कि इसके अंदर जो स्टॉक गाइड वाला पोर्शन है वो एक्चुअली पहले से नहीं है, वो बनाया गया है। तो इसको हम दो तरीके से बना सकते हैं, या तो एक पूरे मेटल ब्लॉक को अंदर आप नीचे से स्लॉट काट दें, या तो फिर एक मेटल प्लेट के नीचे दो साइड में छोटे-छोटे मेटल के प्लेट ज्वाइन कर दें, जिससे कि ऑटोमेटिक बीच में स्लॉट जनरेट हो जाए। तो ये जो स्लॉट है ये हमारे स्टॉक को गाइड करने में हेल्प करता है। इसकी जो विड्थ है वो नॉर्मली स्टॉक गाइड जितनी होती है या फिर उससे थोड़ी सी ज़्यादा क्लियरेंस के साथ होती है, बाकी ज़्यादा इनमें डिफरेंस नहीं होता। जब हमारा पंच नीचे आता है कटिंग ऑपरेशन के लिए, तब स्टॉक की तो आदत है कि वो इस तरह से ऊपर उठने की ट्राई करता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा स्टॉक यहाँ पे पंच जब ऊपर जा रहा था तो उसके साथ वो भी ऊपर जाने लगा, क्योंकि साइड में फ्रिक्शन की वजह से स्टॉक और पंच के बीच में जैमिंग जैसा हो गया था। इसलिए जब मेरा पंच ऊपर जाने लगा तो स्टॉक भी ऊपर जाने लगा, लेकिन मेरा Stripper की वजह से वो जो स्टॉक के डायमेंशन से छोटा होल है उसकी वजह से मेरा मटेरियल फिर से नीचे ड्रॉप हो जाता है। और ये इसीलिए होता है क्योंकि जब मेरा पंच पंचिंग एक्शन करता है तो उस टाइम हमारे मटेरियल के अंदर इलास्टिक रिकवरी करके एक टर्म आता है कि जब उसको कोई भी शेप चेंज हुआ है तो उसकी वजह से सडनली कॉन्ट्रैक्शन होता है उस होल वाले पोर्शन में, और उस कॉन्ट्रैक्शन की वजह से वो पंच के साथ चिपक जाता है। इसीलिए हम ये Stripper प्लेट लगाते हैं ताकि जब वो वापस ऊपर जाने लगे तो पंच को तो जाने दे, लेकिन ये जो स्टॉक साथ में जा रहा है उसके पाथ को ऑब्स्ट्रक्ट करता है हमारा स्टिकर, Stripper, और इस ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से ही हमारा मटेरियल वापस नीचे गिर जाता है और स्टॉक वापस उतनी पोजीशन में आ जाता है। और हर बार ये प्रोसेस हर साइकिल और स्ट्रोक में रिपीट होता रहता है। तो इस तरह से हमारा फिक्स टाइप Stripper काम करता है। अब सेकेंड हम बात करते हैं स्प्रिंग लोडेड Stripper की। तो ये जो स्प्रिंग लोडेड Stripper है ये हमारे रैम के साथ मोशन में रहता है हमेशा। तो ये आपने फ़ोटो देखी होगी कई बार थंबनेल में। तो ये जो हमारा ऊपर वाला जो पोर्शन है ये, ये हमारा अपर डाई होल्डर, इसके साथ मोशन में रहता है हमारा स्प्रिंग लोडेड Stripper. और इसको हम टूल होल्डर के साथ, यानी ये जो ऊपर वाला पोर्शन इसी के साथ बोल्ट नट की फास्टनर्स की मदद से अटैच करके रखते हैं ताकि रैम के मोशन के साथ ये भी ऊपर नीचे आ सके। तो ये आप उसका एक बेसिक डायग्राम देख सकते हैं, सेक्शनल व्यू, कि ये हमारा जो पंच होल्डर है यहाँ पे हमने बोल्ट्स की मदद से स्प्रिंग लोड कर दिया है हमारी Stripper प्लेट को, राइट। तो अब हम इसका एक बेसिक डायग्राम देखते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही सिंपल डायग्राम है, आपके एग्जाम्स में ड्रॉ करना हो तो ये ज़्यादा सूटेबल है। तो ये हमारा ऊपर अपर डाई होल्डर है, ये पंच है, ये Stripper प्लेट है और ये उसके स्प्रिंग लोडर है। यहाँ पे मैंने बोल्ट नहीं बताए हैं क्योंकि उससे ये ज्योमेट्री समझने में थोड़ी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाएगी। और फिर से ये हमारी वही डाई और उसके ऊपर स्टॉक रखा गया है, पर यहाँ पे इसके ऊपर सी सेक्शन या स्टॉक गाइड नहीं है क्योंकि उसको रिप्लेस करके हमने ये वाला Stripper डाल दिया है। तो जब हमारा रैम नीचे आता है इस पोजीशन में, तो सबसे पहले तो Stripper जो है ये मटेरियल के कांटेक्ट में आ जाती है इस पोजीशन में, और धीरे धीरे हमारा पंच और भी नीचे जाता है और इस तरह से स्प्रिंग्स को कंप्रेस करता है यहाँ पे। तो ये जो Stripper थी यहीं पे आके लुक गई, लेकिन इसके बाद ये पंच को नीचे मोशन कराने के लिए हमारा टूल होल्डर जो है वो और नीचे मोशन करेगा और इन दोनों स्प्रिंग्स को कंप्रेस कर देगा। इसकी वजह से हमारा कटिंग ऑपरेशन यहाँ पे हो जाएगा और ये जो कंप्रेशन है स्प्रिंग्स का, ये खुलने के लिए वापस हमारा पंच ऊपर जाएगा इस तरह से। तो जब कटिंग ऑपरेशन हो जाने के बाद वापस हमारा पंच पहले तो Stripper की सेम हाइट पे आ गया, यहाँ पर वापस से सेम Stripper की हाइट पे आ गया और अब फाइनली वो वापस उसकी इनिशियल पोजीशन पे चला जाएगा और ये प्रोसेस हर बार रिपीट होता जाएगा। अब हम बात करते हैं Knockout Mechanism की। तो पहले भी मैंने आपको Knockout Mechanism के बारे में थोड़ा सा डिटेल दिया था कि Stripper जो है वो हमारे स्टॉक मटेरियल को रिलीज करता है और Knockout Mechanism जो है हमारा जो ब्लैंक कट किया हुआ है वो जब डाई में अटक जाता है, यानी स्पेसिफिकली इन्वर्टेड डाइज में, तब हमें Knockout Mechanism की मदद लेनी पड़ती है ताकि वो उस अटके हुए ब्लैंक को वहाँ से निकाल सके। तो जैसे कि मैंने कहा, जब हम कंपाउंड डाई या फिर इन्वर्टेड डाई यानी जिसमें डाई ऊपर वाले पोर्शन में आते हो ऐसे मैकेनिज्म की बात करें, तब बहुत ही कॉमन है कि फ्रिक्शन की वजह से आपने जो ब्लैंक को कट किया है वो डाई के अंदर अटक जाता है। तो ग्रेविटी की वजह से वो ऑटोमेटिक तो गिरता नहीं है, इसलिए उसे गिराने के लिए हमें मैकेनिज्म देना पड़ता है जिसे हम कहते हैं Knockout Mechanism. तो Knockout Mechanism तीन तरह के होते हैं। पहला होता है पॉजिटिव Knockout Mechanism, सेकंड होता है स्प्रिंग ऑपरेटेड Knockout Mechanism और थर्ड होता है एयर ऑपरेटेड Knockout Mechanism.
तो इनमें से हम पॉजिटिव Knockout Mechanism की बात करेंगे क्योंकि वो सबसे ज़्यादा इंडस्ट्री में यूज़ होता है, क्योंकि बहुत ही सिंपल स्ट्रक्चर होता है उसका। तो पॉजिटिव Knockout Mechanism के अंदर जो पार्ट्स है उनमें से सबसे पहला है शेडर, बाद में है नॉकआउट पिन, नॉकआउट प्लेट और नॉकआउट रॉड। तो ये हमारा वापस से बेसिक डायग्राम है। तो ये हमारी जो है कंपाउंड डाई है या फिर इन्वर्टेड डाई है, जिसमें डाई ऊपर के पोर्शन में है और पंच नीचे के पोर्शन में है। तो इसमें आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारा पंच जब कटिंग एक्शन करने के लिए ऊपर आएगा तब ऑब्वियसली बहुत ही कॉमन यहाँ पे दिख रहा है, बहुत ही क्लोज टॉलरेंस है। तो यहाँ पे फ्रिक्शन की वजह से अगर ब्लैंक अटक जाए तो बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम हम कह सकते हैं। इसीलिए जब पहली पोजीशन में जब पंच ऊपर जाएगा तब वो शेडर को ऊपर धक्का देगा, हमारे जो शेडर है वहाँ पे, और फाइनली शेडर की वजह से इस नॉकआउट बार या नॉकआउट रॉड को भी ऊपर धक्का लगेगा, पिन को भी धक्का लगेगा, फाइनली यहाँ तक हमारा जो मोशन है ट्रैवल करेगा। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पे मोशन रुक जाता है, राइट। तो ये पिन जब यहाँ पे रुकेगी अचानक तो उसको एक झटका लगेगा और ये नॉकआउट बार की वजह से वो झटका नीचे पास करेगा और वापस से शेडर को नीचे पुश डाउन करेगा। इस पुश डाउन करने की वजह से, यानी जब हमारा ये जो शेडर Mechanism है और Knockout Mechanism वो टॉप डेड सेंटर पे पहुंच जाएगा, तब मैंने कहा उसको शॉक लगेगा, और जो शॉक है ये अचानक रुकने की वजह से लगा है, इसीलिए ये जो शॉक है ये जरा सा झटका देके वापस शेडर को नीचे भेजेगा और शेडर, शेडर जो है वापस से हमारे ब्लैंक को नीचे धकेल देगा और डाई में से हमारा जो ब्लैंक है वो हम सेपरेट कर लेंगे। ये बात थी सिंपल की। तो अब मैं आपको एक कंपाउंड डाई का एक एक्चुअल सेटअप बता रहा हूँ, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स वाला। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये हमारा पूरा कंपाउंड डाई का सेटअप है। इसको यहाँ पे आपने नॉकआउट प्लेट दी है और ये ऊपर नॉकआउट रॉड है। इसको हम जूम करके देखेंगे तो हमें पता चलेगा कि यहाँ पर हम वॉशर मैन्युफैक्चर करते हैं तब यहाँ पे हमारी ब्लैंकिंग हो रही है और यहाँ पे पंचिंग हो रही है। तो पहले जो आउटर पंच जो है हमारा, जो पेरीफेरी कट कर रहा है, ब्लैंक कर रहा है, उसके साथ शेडर ऊपर चला गया है और शेडर की मदद से ये जो नॉकआउट पिन है उन्होंने नॉकआउट प्लेट को ऊपर धक्का देना है और फाइनली नॉकआउट रॉड को एक्टिवेट करना है। इसकी वजह से फाइनली एक वापस शॉक नॉकआउट रॉड नीचे भेजेगी, वहाँ से नॉकआउट प्लेट को मिलेगा और वापस इसी तरह से रिवर्स रिएक्शन में आकर फाइनली नॉकआउट या फिर हमारे शेडर को एक शॉक लगेगा जो ब्लैंक को वहाँ से सेपरेट कर देगा। तो इसी के साथ Knockout Mechanism भी आपका क्लियर हो गया है। अब हम बात करते हैं Stock stops की। तो हमारे presstools के अंदर Stock stops का बेसिक फंक्शन यही है कि ब्लैंकिंग या पियर्सिंग करते टाइम जब एक स्टेशन से आप दूसरे स्टेशन पे हमारे स्टॉक को फीड करते हैं तब उसे प्रॉपर पोजीशन पे लाकर रोक देना। तो कई बार आपने देखे होंगे इस टाइप के स्टॉक Mechanism. इसमें से स्टॉक Mechanism का काम सिर्फ यही नहीं है कि फीड को रोकना है। इनफैक्ट अगर भूल से कभी आपने गलत फीड दे दी, यानी ज़्यादा फीड दे दी या कम फीड दे दी, तो आपके मटेरियल वेस्टेज होने के चांस बहुत ज़्यादा है। तो अगर ये आपको प्रॉपरली मटेरियल को अलाइन कर देता है तो ऑब्वियसली आपका वेस्टेज भी कम कर देता है, राइट। इसीलिए इसको अचीव करने के लिए हम बहुत ही सिंपल Mechanism यूज़ करते हैं। जैसे कि इस फिगर में आप देख सकते हैं, ये हमारा स्टॉक फीड हो रहा है यहाँ पे, और यहाँ पे हमने कुछ ए करके यहाँ पे आपको एक छोटा सा रेक्टेंगुलर पीस मेटल का हमने ऐड अटैच किया, ये हमारा स्टॉप है। तो हम बात करते हैं सबसे पहले फिंगर स्टॉप्स की। ये जो मैंने आपको फिगर बताई है, इसके अंदर ये जो आप ए वाला सेक्शन देख रहे हैं वो हमारा फिंगर स्टॉप ही है। ये बहुत ही सिंपल मेटल ब्लॉक है जिसकी थिकनेस हमारे स्टॉक की थिकनेस से 1.5 टाइम्स होती है। और ये हमेशा से हमारा जो स्टॉक मेटल की एज है, ये वाली एज है, इसके कांटेक्ट में रहता है और उसके अगेंस्ट प्रेस करके रहता है। यानी इस यहाँ पे जो एज इसके कांटेक्ट में है, उस एज के कांटेक्ट में ये थोड़े से प्रेशर के साथ रहता है हमेशा। और इसको हम थोड़ा सा टेपर्ड फॉर्म में बनाते हैं, क्योंकि जब मैं इस पोर्शन पे, ये जो इसका नीचे वाला पोर्शन है, वहाँ पे ज़रा सा टैप करूँ तो वो एज के साथ जो प्रेशर की वजह से एक्ट कर रहा है, तो मैं उसको टैप करूँगा तो टेपर्ड की वजह से वो थोड़ा सा ऊपर उठेगा और स्टॉक मेटल को भी थोड़ा सा ऊपर उठा देगा। इस ऊपर उठाने की वजह से हमारी जो फीड है वो रुक जाएगी, क्योंकि यहाँ पे हम ऑटोमेटिक फीड देते हैं। और आपको ये बात भी क्लियर रखनी है कि किसी किसी प्रेस मशीन में ऑटोमेटिक फीड होती है, किसी में मैनुअल फीड होती है। तो फिंगर स्टॉप जो है वो ऑटोमेटिक फीड के कंडीशन में ज़्यादातर यूज़ होते हैं। तो जैसे मैंने कहा, जब मुझे इसे स्टॉप करना होगा तो ऑपरेटर स्किल अपनी खुद की स्किल के हिसाब से थोड़ा सा फोर्स से ये जो ए पोर्शन है उसके ऊपर टैप करेगा और उसकी वजह से टेपर्ड होने की वजह से ये पिन ज़रा सा ऊपर लिफ्ट करेगी और अपने साथ शीट मेटल को भी थोड़ा सा ऊपर लिफ्ट करेगी। इसकी वजह से जो फीड है वो ऑटोमेटिक रुक जाएगी और हमारी एक रिक्वायर्ड पोजीशन पे स्टॉक आके रुक जाएगा। इसमें हमें ऑपरेटर स्किल की रिक्वायरमेंट होती है, क्योंकि ऑपरेटर के अंदर ये खूबी होनी चाहिए कि इसको कब एक्टिवेट करना है, ये उसको नॉलेज आइडिया लग जाना चाहिए कि अब मुझे इसको एक्टिवेट करना है, रिक्वायर्ड पोजीशन आ गई है। उसकी, उसका इनसाइट या फिर उसका नॉलेज, उसका परसेप्शन, ये सब इतना परफेक्ट होना चाहिए इसके लिए। सेकेंड है पॉल स्टॉप्स। तो ये ऑटोमेटिकली ऑपरेट होने वाले स्टॉप है जो स्प्रिंग एक्शन से काम करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक सिंपल मेटल वेज शेप यहाँ पे हमने ले लिया है इस तरह से, जिसको हमने Stripper प्लेट के ब्लॉक पे अटैच कर दिया है। ये एक तरह का टेंशन स्प्रिंग है या फिर आप कह सकते हैं टॉर्शनल स्प्रिंग है, जो रोटेट करके कायम इस पॉल स्टॉप को स्प्रिंग यहाँ पे रिक्वायर्ड पोजीशन पे बार बार लाता रहता है।
तो ऑपरेटर को इसमें क्या करना है, ऑपरेटर को सिर्फ और सिर्फ जो हमारी स्टॉक मटेरियल है उसके अंदर जो ब्लैंक की गई एज है उसके साथ इसे कांटेक्ट में दबा के रखना है, बस और कुछ नहीं। तो कैसे होता है, तो मान लीजिए मैंने यहाँ पे एक ब्लैंकिंग ऑपरेशन कर दिया है, उसके रिस्पेक्ट में मैंने यहाँ पे कुछ सेटअप किया है, तो मैं अपने स्टॉक को यहाँ पे फीड दूंगा इस डायरेक्शन में। इस डायरेक्शन में फीड देने से क्या होगा कि मेरा ये जो पॉल स्टॉप का एज है ये इसके कांटेक्ट में आके थोड़ा सा ऊपर लिफ्ट हो जाएगा, राइट। लिफ्ट होने के बाद मैं उसको थोड़ा सा और आगे फीड करूँगा, तो उससे क्या होगा, ये नए होल में इंसर्ट हो जाएगा। और नए होल में इंसर्ट होने के बाद मैं फीड को थोड़ा सा वापस इस तरफ ऑपोजिट डायरेक्शन में खींचूंगा और उसे लॉक कर लूँगा, उस तरह से लॉक कर लूँगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं सिर्फ वैसे राउंड स्प्रिंग ही नहीं बल्कि ऐसी फ्लैट स्प्रिंग भी हम यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे भी पॉल स्टॉप को हमने एज से ही अटका के रखा है। अब उसके बाद हम बात करते हैं ट्रिगर स्टॉप्स की। तो ट्रिगर स्टॉप भी ऑटोमेटिक स्टॉप है। इनके अंदर हम एक लैच का यूज़ करते हैं। ये जो आप पोर्शन देख रहे हैं यहाँ पर, ये वाला, इसे हम लैच कहते हैं। और ये आप देख सकते हैं यहाँ पे स्प्रिंग लोडेड है और एक पिन यहाँ पे डाई ब्लॉक में अटैच की गई है। इसके साथ ही ये जो ऊपर आप देख रहे हैं ये हमारे रैम के साथ अटैच पोर्शन है और ये इसका टॉप व्यू है। तो आप देख सकते हैं कि ये जो ऊपर वाला पोर्शन है ये रैम के साथ अटैच है, तो रैम के मोशन के साथ ये भी मूव करेगा। तो जब हमारा रैम नीचे आएगा तब ये पिन इस लैच को यहाँ से दबाएगी और लीवर एक्शन की वजह से ये लैच यहाँ से उठ जाएगा और तब हमारी ऑटोमेटिक फीड जो है वो चालू हो जाएगी। और ये ऐसे सेट किया गया है कि इसका जो डिस्टेंस है पंच का, कि इतने डिस्टेंस के लिए पंच नीचे आएगा और इतने टाइम में इतनी फीड आएगी, वो सब पहले से ही कैलकुलेटेड है। तो जब हमारा पंच कांटेक्ट में आएगा तब तो फीड रुक ही जाएगी और हमारी पंचिंग हो जाने के बाद ये वापस उठ जाएगा। तो जब हमारा रैम वापस ऊपर जाएगा तब ऑब्वियसली ये भी यहाँ से कांटेक्ट छोड़ देगी और ये ट्रिगर स्टॉप वापस उसको दबा देगा। इस एक्शन की वजह से हमारी ऑटोमेटिक फीड वापस रुक जाएगी और वापस जब पंच नीचे आएगा तब वापस यही प्रोसेस रिपीट होगा कि जितनी बार पंच नीचे आएगा ये लैच को एक्टिवेट करेगी और लैच अपना कॉन्टैक्ट छोड़ देगा और फीड चालू हो जाएगी। और उस कैलकुलेशन के हिसाब से जब तक पंच कॉन्टैक्ट में नहीं आता तब तक फीड चलती रहेगी और पंच अपना पंचिंग ऑपरेशन करके जाएगा तब वापस लैच रिलीज हो जाएगा और स्प्रिंग एक्शन की वजह से लैच फिर से प्रेशर के साथ अपने स्टॉक को रोक लेगा और हर बार ये प्रोसेस रिपीट रहती रहेगी। इसलिए ये ऑटोमेटिक स्टॉप्स की कैटेगरी में आता है। और नेक्स्ट है स्पेशल ऑटोमेटिक स्टॉप्स, जो आजकल इंडस्ट्री में बहुत ही ज़्यादा यूज़ होते हैं। तो बहुत ही सिंपल मेटल गेज पिन्स है जिन्हें हम स्प्रिंग लोड करते हैं। यहाँ पे आप फिगर देख सकते हैं कि ये भी सिमिलर टू ट्रिगर स्टॉप ही है, बस इसमें ये लीवर है, इसको हमने दो जगह का स्प्रिंग लोड किया और ये हमारी गेज पिन है। तो ये भी बहुत ही सिंपल है, ट्रिगर स्टॉप जैसी है, बस फ़र्क ये है कि ये ऊपर प्रेशर नहीं लगाती, पर ये पॉल स्टॉप की तरह इसमें हम मैनुअल फीड देते हैं और ऑपरेटर को सिर्फ इस गेज पिन के अगेंस्ट हमारे शीट मेटल स्टॉक को प्रेस करके रखना है। तो इसमें भी ये जो लीवर है ये रैम के नीचे आने वाले मोशन की वजह से ऑपरेट होगा, सिमिलर टू ट्रिगर स्टॉप। लेकिन जैसे ही ऑपरेट होगा तब मेरी गेज पिन यहाँ पे ऊपर वाले पोर्शन में स्लिप हो जाएगी और यहाँ पे मेरे स्टॉक को फीड होने के लिए जगह मिल जाएगी, राइट। तो जैसे ही ये फीड होगा तब मेरा पंच उसके कॉन्टैक्ट में आके ब्लैंकिंग कर देगा और जैसे ही पंच वापस ऊपर जाएगा तब ये रिलीज़ हो जाएगा और फिर से जब ये नीचे आएगा तब जो न्यू ब्लैंक्ड एज है यानी जो होल होगा शीट स्टॉक के अंदर उसके अंदर अटक जाएगा, सिमिलर टू पॉल स्टॉप। तो ये जब उसको अटक जाएगा तब मुझे वापस से फीड को थोड़ा सा पीछे खींचना है और मुझे न्यू पोजीशन मिल जाएगी। तो जैसे ही मैंने कहा कि ये ऊपर पहले तो स्लाइड हो जाएगा और फिर मैं इसे फीड दूंगा, वापस से होल में गिर जाएगी और फिर मैं इसे वापस रिवर्स फीड लूँगा ताकि ये अटक जाए होल के अंदर। इस तरह से ये पॉल स्टॉप और ट्रिगर स्टॉप दोनों के कॉम्बिनेशन पे काम करता है ऑटोमेटिक स्टॉप। तो इसी के साथ हमारे स्टॉप्स भी पूरे हो गए हैं। अब हम बात करते हैं Pilots की। तो प्रोग्रेसिव डाइस के अंदर ओवर फीडिंग की प्रॉब्लम बहुत ही कॉमन है। भले ही हम Stock स्टॉप यूज़ करते हैं मटेरियल को रोकने के लिए, लेकिन फिर भी ओवर फीडिंग कई बार हो जाती है। और इस वजह से जब हम प्रोग्रेसिव डाइस का यूज़ करते हैं तो एक वर्क स्टेशन से दूसरे वर्क स्टेशन पे जब हमारा स्टॉक एडवांस होता है तब उसके अंदर अंडर फीडिंग, ओवर फीडिंग ऐसी प्रॉब्लम आती है और हमारे जो दोनों कटिंग ऑपरेशन है एक दूसरे के रिस्पेक्ट में प्रॉपरली अलाइन नहीं हो पाते, इसलिए हमारे मटेरियल वेस्टेज हो जाते हैं। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमने एक छोटा सा ऐसा Mechanism यूज़ किया है जो थोड़ा सा जो डिफरेंस आता है उनके डायमेंशन में या सेटअप में उसको प्रॉपरली अलाइन करने में हेल्प कर सके। उस Mechanism को हम कहते हैं पायलट। तो पायलट के सिर्फ यही फंक्शन नहीं है, उसके टोटल चार फंक्शन हम कह सकते हैं कि ओवर फीडिंग को कंट्रोल करता है, हमारे मटेरियल को लोकेट करता है पंच के रिस्पेक्ट में, बकलिंग को रोकता है स्ट्रिप की ताकि वो प्रॉपरली अगर पोजीशन में आ गई तो उसकी बकलिंग नहीं हो पाएगी, लेकिन अगर मिस अलाइंड होगी तो बकलिंग होगी। और अंडर फीडिंग भी रोक देता है, यानी कि अगर मैंने फीड थोड़ी सी कम दे दी है तो भी उसे प्रॉपरली अलाइन कर देता है मैकेनिकल फीडिंग के केस में। और सबसे अच्छी बात कि हमारे स्ट्रिप का डिस्टॉर्शन रोक देता है ये एक्स्ट्रा सपोर्ट प्रोवाइड करके। तो ये चार फंक्शन हमारा पायलट पूरा करता है। तो पायलट में भी दो Types है, उसमें से पहला है डायरेक्ट पायलट। तो ये सिंपल पिन है जिन्हें हम डायरेक्टली पंच के अंदर फिट कर देते हैं नेक्स्ट स्टेशन वाले पंच के अंदर। जैसे कि मान लीजिए मुझे वॉशर बनाना है तो वॉशर का पहले आउटर ब्लैंक तो हम कट नहीं करेंगे, पहले हम इनर पंच होल कर देंगे। तो उस होल के साइज़ के रिस्पेक्ट में मैं मेरे नेक्स्ट ब्लैंकिंग वाले पंच के अंदर पहले ही एक होल रखूँगा, उसके अंदर एक पिन फिट कर दूंगा इस तरह से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने पहले दो होल पंच कर दिए थे। अब ये जो नेक्स्ट जो आउटर ब्लैंकिंग वाला पंच है उसके अंदर आप देख सकते हैं दो छोटे छोटे पिन्स हैं जो इस होल से अलाइन हो जाएंगी, ताकि प्रॉपर पोजीशन पे मेरा जो ब्लैंक है वो इन दोनों के रिस्पेक्ट में ही कट हो।
तो इसका एक्शन आप डिटेल में देख सकते हैं कि जब मेरा पायलट होल के पोजीशन में आता है तब वो इसमें इंसर्ट हो जाता है, और इस ज्योमेट्री की वजह से ये जो स्मूथ कर्व है इसकी वजह से स्टॉक एडजस्ट हो जाता है और इनके बीच में थोड़ा सा क्लियरेंस होता है ताकि इजी मूवमेंट हो सके। और Pilots को हम लाइट मोशन वाली Presstools में यूज़ करते हैं, डायरेक्ट Pilots को, क्योंकि अगर हाई स्पीड प्रेस में अगर आप यूज़ करेंगे तो हाई स्पीड एक्शन की वजह से ये स्लिप हो सकते हैं और निकल सकती है, इसकी वजह से आपका अलाइनमेंट वापस से बिगड़ सकता है। और इनको हम प्रेस फिटिंग कर सकते हैं या फास्टनर से भी ऐड कर सकते हैं। ये अलग अलग मेथड्स है जिससे हम डायरेक्ट Pilots को पंच के साथ ऐड करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने उसको प्रेस फिट किया है, यहाँ पे फास्टन किया है, यहाँ पे सेट स्क्रू की मदद से ऐड किया है, यहाँ पे पुश फिट किया गया है थ्रेड्स के साथ। इसी तरह से वॉशर के साथ भी आप ऐड कर सकते हैं। बहुत सारी अलग अलग टेक्निक्स है जिनसे आप डायरेक्ट Pilots को पंच में ऐड कर सकते हैं। अब नेक्स्ट आते हैं इनडायरेक्ट Pilots. तो इनको हम पंच में डायरेक्टली फिट नहीं करते, पर साइड में रैम के ऊपर फिर इस तरह से फिट करते हैं कि हमारा जो स्टॉक मटेरियल है उसकी एज में कहीं ये अलाइन हो जाए। तो ये हमारा डायरेक्ट इनडायरेक्ट पायलट का एक फिगर है। इतना आप देख सकते हैं कि पंच में नहीं है, पर ये हमारा टूल होल्डर जो है उसके साथ अटैच है रैम से, और साइड में कहीं गाइड बुशिंग से पास होता है और स्टॉक के अंदर अटक जाता है इस तरह अलाइन करने के लिए। लेकिन अब आप इस फिगर से ज़्यादा कुछ क्लियर नहीं हो रहे हैं, इसे भी इतना समझ सके हैं कि पंच में फिट नहीं है पर रैम में कहीं फिट है, राइट। तो आपको एक दूसरा समझाता हूँ फिगर कि इसका वर्किंग तो सम डायरेक्ट डायरेक्ट पायलट जैसा सेम, बस एक फ़र्क है इसका लोकेशन का। तो कैसे? तो जब डायरेक्ट पायलट होते हैं वो इस तरह से मेरे स्टॉक के अंदर जो होल है उनको अलाइन करते हैं, राइट। लेकिन इनडायरेक्ट पायलट जो है उसके लिए हमें अलग से साइड में पहले दो होल देने पड़ते हैं जिनको अलाइन वो करते हैं। इसलिए डायरेक्ट और इनडायरेक्ट पायलट का यही फ़र्क है। यहाँ पे आप जो फिगर देख रहे हैं इसमें मेरे कंपोनेंट के लिए ज़रूरी नहीं है कि मैं साइड में ये होल करूँ, लेकिन अलाइन करने के लिए मैंने स्पेशल साइड में दो होल्स पहले ही बना दिए हैं जिनमें इनडायरेक्ट पायलट मेरा एंटर होगा और मेरे स्टॉक को अलाइन कर देगा। तो इस तरह से इनडायरेक्ट पायलट डायरेक्ट पायलट से अलग है, बस फ़र्क यही है कि ये पंच के अंदर फिट नहीं होते और साइड में मेरे स्टॉक के एज में किसी होल को अलाइन करते हैं। तो आज के लेक्चर के लिए इतना ही। I hope आपका ये concept about stock stop, stripper, knockout mechanism on pilot clear हो गया हो। और ऐसे और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल ओरिजिन्स e-Shala पे सब्सक्राइब करें। Thank you.